दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसे पांच स्टेप जिससे कि आप किसी भी औरत को आसानी से पटा सकते हो। दोस्तों, ज़्यादातर लड़कों की शिकायत ये रहती है कि वो किसी औरत को पटा नहीं पाते और वो अपने दोस्त से सलाह मांगने लगते हैं और उनके दोस्त भी उन्हें सजेस्ट कर देते हैं कि ये करो या वो करो तो औरत आपसे आसानी से पट जाएगी। तो दोस्तों, इस चक्कर में आप बिल्कुल भी ना रहें। दोस्तों, इन गलत सजेशन से आप बिल्कुल भी दूर रहें। आज मैं आपको इस वीडियो में पांच स्टेप बताऊंगा जिसे आप फॉलो करने से आप किसी भी औरत को आसानी से पटा सकते हो। तो चलिए दोस्तों, कौन से है वो पांच स्टेप मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ। नंबर एक, आप जिस भी औरत को पसंद करते हो सबसे पहले आपको उनके बारे में ये जानना है कि उनका पति उनसे प्यार करते हैं या नहीं। अगर उनका पति उन्हें प्यार करते हैं, उन्हें वक्त देते हैं, तो आप कितनी भी कोशिश कर लो ये सब बेकार हो जाएगा। तो ऐसे औरतों को पटाने के चक्कर में ना रहें। और अगर उनका पति उन्हें प्यार नहीं करता, उन्हें प्रॉब्लम देता है, उन्हें मारता पीटता है, तो ऐसे औरतों को पटाने में आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो अब आते हैं कि आपको करना क्या है। सबसे पहले आप नोटिस करिए कि वो औरत जिसे आप पसंद पसंद करते हो या पटाना चाहते हो, वो घर से किसी काम से बाहर जाती है या नहीं। जब वो अपने घर से निकलती है तब आप भी उनके साथ साथ चलिए। एक हफ्ते तक आप उनके साथ साथ चलिए और आठवें दिन आठवें दिन से उन्हें इग्नोर करना शुरू कर दीजिए और नौवें दिन से वो आपको खुद बोलने लगेगी कि आप कल क्यों नहीं आए। दोस्तों, यहाँ से आपकी बातचीत शुरू हो जाएगी जिससे आपकी बात बन सकती है। नंबर दो, आपको उस औरत के सामने किसी दूसरी लड़की या औरत की तारीफ़ करनी है। दोस्तों, अगर आप उस औरत के सामने उनके किसी दोस्त की तारीफ़ करोगे तो वो औरत अंदर ही अंदर जलना शुरू हो जाएगी और इससे होगा ये कि वो औरत आपके तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगी और यहाँ तक कि वो आपको प्रपोज़ भी कर सकती है, क्योंकि आप लोगों को तो पता ही होगा कि एक औरत दूसरे औरत से काफ़ी ज़्यादा जलती है और जिसका फ़ायदा औरतें आसानी से उठा लेती है। नंबर तीन, आप अपने मोबाइल पर हमेशा रोमांटिक रिंगटोन लगा कर रखें। दोस्तों, रोमांटिक रिंगटोन सुनकर औरतें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होती है और वो आपकी तरफ जल्दी से जल्दी अट्रैक्ट होना शुरू हो जाती है। और दोस्तों, कई बार ऐसा होता है आपके दिल में जो फीलिंग्स होती है जिसे आप जुबा से नहीं बोल पाते हो, वो आपके मोबाइल का रिंगटोन बोल देता है। नंबर चार, दोस्तों, औरतों को रिस्पेक्ट करने वाले बंदे बहुत पसंद आते हैं। दोस्तों, जब भी आप उस औरत से बात करते हो तो उन्हें आप कहकर ही बात करें जिससे उन्हें लगे कि आप उनकी इज्जत कर रहे हो। अपने अपने बातों में मिठास और थोड़ी सी शराफत लाए, गाली गलौज से बिल्कुल भी दूर रहे। नंबर पाँच, दोस्तों, जब भी आप उस औरत से मिले उन्हें एक चॉकलेट या किसी उनके किसी मनपसंद की छोटी मोटी चीज़ें गिफ्ट ज़रूर करें, क्योंकि औरतों के शौक़ को पूरा करने से उनको पटाने में काफ़ी आसानी होती है। दोस्तों, अगर आप इन पांच स्टेप को फॉलो करते हो तो आप आसानी से किसी भी औरत को पटा सकते हो।